परेंग हमारी पूरी दुनिया में करीब 25 सापों की परजयादिया पाया जाती है जिन में कहीं सारे सापों की परजय जतो अनुकी व Black चौचरत परजया थो पर ऐसा नहीं है कि झौँ अनुकी होते हैं वो खतरनाक नहीं हूते हैं इन सापों में तो वह उतनी आमेजिंग होते हैं जिने देखने पर उनको उठाने और गले में ठाकर सेलपी लेने का मन करता है तो चलिए देखते हैं इन खुब्सुरत साफों को नंबर वन रेंबो इसने क्या आपने कभी ऐसा अमेजिंग साफ देखा है जो बिल्कुल रेंबो की तरह नजर आता है और जिसमें इंदर जनुष के साथों रंग होते हैं असल में इसका नाम रेंबो स्नेक के जिसके पीट के उपर नीला वो काला रंग है और यह बहुत ही कलरफुल साफ होता है अकर इसकी लंबाई की बात करो तो 1.67 पेंटी मिटर लंबे हो सकते हैं और तो इन साफों को पानी क आसफास देखा जा सकता है और इसलिए मचली मेंटर खाते नजर आते हैं और यह साफ बहुत ही सरमिले होते हैं और इसकारण से इनको देखना बहुत मुश्किल होता है साफ कम दिखने की बज़े यह भी हो सकती है कि पिछले कुछ टायंशन की तागात बहुत ही कम होती होते हैं और इनी रंगों के कारण यह साफ बहुत ज्यादा एट्रेक्टिव लगते हैं इन साफों की लंबाए 20 फिट तक भी हो सकती है यह साफों को साउध इंडिया में सबसे ज्यादा देखा जाता है यह साफ बहुत ज्यादा जेरीले होते हैं पर इनकी खुप्शूरत में मिलने वाले इन साफों का सिरे एक दम ट्रेगन की तरह दिखाए देता है और इस कारण से इन साफों का नाम ट्रेगन स्नेक पड़ा है इस साफ बहुत ज्यादा अमेजिंग होते हैं लेकिं दूसरे साफों से बहुत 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 होते हैं क्योंकि दूसरे साफ उस्टेलिया के जंगलों में पाया जाता है और दिखने में काफी अमेजिंग और खुश्चूरत होता है लेकिन आपको बता दू कि यह स्नेक बहुत ज्यादा जेरीला होता है इसमें नियूरो टॉक्सिन बैलम पाया जाता है इसकारेंड सापों से दूर रहना ही बैतर है इस जैसे बड़े होते हैं इनका कलर पूरी तरीके से वाइट हो जाता है सब्सक्राइब के होने पर यह साप वर्ल्ड के खूप्सूरत सापों में से एक है लेकिन अपने अमेजिंग लुक के कारण यह साप काफी लोगों का सिकार बन चुके हैं और इसी कारण सापों की ताग साप पाया जाता है इसकी लंबाए 40-60 हिस तक हो सकती है लगबक 10 साल तक जिने वाले साप 12-16 सिलोमेटर पर हाउर की स्पीट से सिकार करते हैं नंबर सेवन ग्रीन किलबेग अपनी नुकीली पूंच और अपने हरे रंग की वज़े से इनको यह नाम मिला है यह साउथ इं से ज्यादागी हो सकती और ज्यादातर इनको बारिज के टाइम पर देखा जा सकता है और यह साप मचली में लग जैसी चीज़े खाते हैं नंबर एड ग्रीन टी पायतन पेड़ों पर रहने वाले यह हरे बर साप बहुत यह अट्रेक्टिव दिखाए देता है उस्टेलिय के बाद यह पेटी से अधीकंडे देते हैं और इन अंडों में चमकीले वह फुबसूरत साप निकलते हैं नंबर नाइड एड एड़िट ग्रेडि इन शापों का लाल रंग का होता है इस लाल रंग के कारणी सापों का नाम रेड हैड़िट के नाम से जाना जाता है अपन जरूर करें मिलते हैं अगली वीडियो में